एपिसोड ग्यारा, अब ये मेरी हैं। जी जी बिलकुल, आप फिक्र ना करें। जैसे ही मिस्टर अमे जाएंगे, मैं आपको बता दूगी। अर्मान की सेक्रेडरी तनुजा से कहती है। तनुजा जल्दी से खिड़की के ब्लाइंस खोल लेती है, ताकि उसे वहाँ बैठे कोई देखना सके। तकरीबन आधा घंटा वेट करने के बाद उसे किसी के पैरों की आवास सुनाई देती है। वही आवास, जो पहले रोज उसे अपने बेडरूम में सुनने को मिलती थी, और जिसे सुनते ही वो भाग कर जल्दी से दर्वासा खोल दिया करती थी। पर आज उस आवास को सुनकर खुश होना तो दूर, उसकी चहरे के बिल्कुल जैसे रंग ही उड़ गए थे। उसका दिल सोरों से धड़क रहा था। अमित सर, जब भी हम कोई जरूरी बात करने की कोशिश करते हैं, स्टर अर्मान तभी टॉपिक चेंज कर देते हैं। लगता है कि यह हमारे साथ काम नहीं करना चाते। वो आत्मी धीमी आवास में कहता है। इतनी धीमी आवास होते हुए भी तनुजा जट से उसकी आवास पहचान लेती है। वो और कोई नहीं बलकि आशीश था, जो कभी किसी टाइम पर अर्मान के नीचे काम सीखता था। बराबैसा लग रहा था, मानो जैसे वो अमित का राइट हैंड बन चुका हो। अमित आशीश को जवाब देता है। इतनी भी कोई बड़ी बात नहीं है, हमें और भी काफी इन्वेस्टमेंट कंपनीज मिल जाएंगी, ऐसा तो नहीं है कि पूरी दुनिया में बस यही है। आशीश कहता है, सुनो तुमने कहा था ना कि तनुजा भी इसी शहर में है, त कोई सुराग हाथ नहीं लग पाया है, मुझे लगता है कि वो यहाँ अपना नाम बदल कर रह रही होगी। आशीश कहता है, जैसे भी करो, मगर उसका पता लगाओ, फिर चाहिए तुम्हें पूरे शहर में ही उसे क्यों न ढूनना पड़े। अमित कहता है, यह सब सुनकर तनुजा एकदम चौंक गई थी, उसे बिलकुल उमीद नहीं थी कि अमित अभी भी उसे ढून रहा होगा, उसके पास अब कुछ नहीं बचा था, पहले ही वो उसका घर, परिवार, उसकी कमपनी सब ले चुका था, और तू और उसकी पढ़ाई, उसका करियर सब खराब कर दिया था, इतना सफोने के बाद भी वो आखिर क्यों से फिर से ढूनना चाहता था, वो पहले ही इतना अमीर हो चुका था, और उसकी इतनी संदर गर्फरेंड भी थी, क्या ये सब उसके लिए काफी नहीं था, अब और क्या चाहिए था उसे तनुजा से, तनुजा को अब ये लोग दोबारा से करना चाहती थे, इन सब चीजों के बारे में सिर्फ सोचने भर से ही तनुजा कापने लगी थी, तभी अर्मान के सेक्रेटरी वहां आती है, और तनुजा से कहती है, वो लोग जा चुके हैं और अर्मान सर आपको बुला रही है, ठीक है, से सेव चगा थी, उसको देखते ही अर्मान कहता है, बड़ी देर लगा थी तुमने बाथरूम में, मुझे तो लगा गिरविर गई होगी तुम ही, तनुजा चुप रहती है, जिमी उसके लिए जवाब देता है, यार मुझे तेरी बात समझ नहीं आती, हमारी मीटिंग च जा रहा हूं, तो जैसे इंसान के साथ इस टाइम और नहीं रुक सकता मैं। करने लगी है, जबसे उसकी मा ने उससे कहा है कि वो उसके साथ खाना खा सकती है। अब वो उसे डातना चाहता था, पर उसे कोई पहाना नहीं मिल रहा था, क्योंकि वो बड़े आराम से बड़ी तमीज के साथ बिना आवाज किये आराम से अपना खाना खा रही थी। उसे खाना खाते देख ऐसा लग रहा था मानो किसी अच्छे घर की लड़की वहाँ बैठी हो जो बिना बिलकुल भी शोर किये बस अपना खाना खा रही हो सारे टेबल मैनर्स को उत्यान में रखते हुए तनुचा को ऐसास हुआ कि कोई उसे देख रहा है जैसे ही वो उपर मूँ करके देखती है उसका अर्मान के साथ आई कॉन्टाक्ट हो जाता है अर्मान अपने ही कुछ ख्यालों में गुमसा था आज जो कुछ भी उसके ऑफिस में हुआ था उसके बाद तनुचा भी अर्मान के लिए काफी अच्छा सोचने लगी थी तनुचा ने पहले भी कई अमीर घर के बिगड़े हुए लड़के देखे थे पर अर्मान पैसा बिल्कुल नहीं था हाँ थोड़ा खडू सरूर था पर उसे सही गलत की अच्छे से समझ थी उसे अपने हक के लिए अगर लड़ना आता था तो वो उसी तरह किसी और के हक के लिए भी लड़ने के लिए तयार था लोगों की इज़त करना उसे अच्छे से आता था मुझे माफ कर दीजेगा तरसल मुझे बहुत भूख लगी है तनुजा कहती है अर्मान उसे छेड़ते हुए कहता है तुम हो सरूर एक लड़की पर तुम कैदियों की तरह रहती हो तुम्हें ऐसे खाते देख तो कोई भी डर जाए तनुजा एक मिनट के लिए रुख जाती है और सोचने लगती है कि टीबल मैनर्स तो उसे बच्पन से काफी अच्छे तरीके से सिखाए गए है फिर अर्मान ऐसे क्यों ही बोल रहा है शीना वहाँ खड़ी चुप नहीं रह पाती अर तनुजा की तरफदारी करते हुए कहती है माफ कीजीगा सर पर अकर तनुजा को ठीक धंग से खाना खाना नहीं आता तो बाकि हम सब को तो मर ही जाना चाहिए तुम्हें बोलने के लिए किसने कहा क्या तुम अपना इस बार का बोनस खोना चाहती हो अर्मान कुस्से से कहता है ये सुनकर शीना अपने इपरंस से हाथ साफ करते हुए कहती है बोनस से यादाय सर मैं कल ही नया साल मनाने के लिए छुटी पर जा रही हूँ मेरे बेटे और बहुएं घर पर मेरा इंतिजार कर रही होंगे मैं दो तारीक तक वापस आ जाऊंगी क्या आप भी कल अपने फैमिली हाउस जा रही है कल मुझे अपने फीजियो थेरेपी के लिए हॉस्पिटल जाना है मैं अपने घर पर सों जाऊंगा अर्मान उससे कहता है तुम्हारे जाने के बाद मेरा खाना कौन बनाएगा मैं सब समान पहले से ही लाकर रख दूँगी और तनुजा आपके लिए खाना बना दिया करेगी शीना थोड़ी देर के लिए सोचती है और फिर कहती है वैसे भी तनुजा काफी अच्छा खाना बना लेती है बिल्कुल नहीं ये बहुत ही बेकार चीज़ें बनाती है अर्मान अजीब सी शकल बना कर कहता है ये सब सुनकर तनुजा अपना मूँ साफ करते हुए हंसकर कहती है शुक्र है कि आपको लगता है कि मैं अच्छा खाना नहीं बनाती क्योंकि वैसे भी आपके लिए खाना बनाना और साथ ही केर टिकर का काम भी करना मेरे ले काफी हेक्टिक हो जाता अर्मान फिर से उसे जवाब देता है इतनी सालरी देता हूँ मैं तुमें और उसमें तुम सिर्फ एक केर टिकर का काम करती हो बात कुछ हजम नहीं होती ऐसा करो कल से अब शीना के जाने के बाद मेरा खाना भी तुम ही बनाओगी पर ध्यान रहे जैसे शीना करती है वैसे ही तीनो टाइम चार सबजियां और सूप तनुजा जान बूज कर ऐसा दिखाती है जैसे वो इतना सब सुनकर परिशान हो गई हो ये सब देखकर अर्मान बहुत खुश हो जाता है लंज के बाद तनुजा किचिन में शीना की मदद करने लगती है कि तभी शीना उससे पूछती है तुमने जान बूज कर बाहर वो सब बोला न? ये सुनकर तनुजा हस पड़ती है सर कभी-कभी बिल्कुल बच्चे बन जाती है जो भी कोई कहता है बस उसे जवाब देते हैं मना कर देते है शीना कहती है पर अब इससे तुम्हारा काम तो बढ़ी गया है तुम फिक्र मत करो मैं सारा सामान ले आई हूँ पहले ही तुम्हें बस खाना बनाना है कोई बात नहीं शीना, मैं कर लूँगी तनुजा जबाब देती है अगले दिन सुबा का नाश्ता बनाते ही शीना वहां से चली जाती है और ड्राइवर के आते ही अर्मान और तनुजा भी हॉस्पिटल के लिए निकल जाती है अर्मान की फीजियो थेरेपी आदा घंटा चली तब तक तनुजा बाहर बैठ कर अपने फोन पर गेम खिल रही होती है कि तब ही डॉक्टर तरुन वहां से निकलते है तनुजा को वहां बैठे देख वो उससे बात करने के लिए रुक जाते है अरे तनुजा कैसी हो तुम मैंने मनीशा से सुना कि आजकल तुम अर्मान जी के यहां उनकी केर टेकर बनकर काम कर रही हो ठीक चल रहा है सब जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ तनुजा चल्दी से उन्हें देख कर खड़ी हो जाती है डॉक्टर तरुन ने उसकी पहले काफी मदद की थी जब वो इस प्रोफेशन और इस शहर में नई आई थी डॉक्टर साहब आप नई साल के लिए छुट्टी पर नहीं चा रही क्या वो पूछती है हम डॉक्टर्स की कहां कोई छुट्टी होती है आजकल तो वैसे ही इतने आक्सिडंस हो रही है कि हॉस्पिटल सारा टाइम फुल रहता है पर हाँ एक दिन का ओफ लोंगा मैं मैंने सुना है नई साल वाले दिन एक नई पिक्चर आ रही है तुमारे पास टाइम हो तो साथ ही चलते हैं देखने डॉक्टर तरुन तनुजा से पूछते है तबी अर्मान भी वहाँ आ जाता है और उन दोनों की सारी बातें सुन लेता है डॉक्टर की तरफ देखकर वो कहता है सुरी डॉक्टर पर अब ये मेरी है झाल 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 झाल